वैसे आप लोगों ने यहाँ पर एक बात नोटिस की कि जैसे Redmi Note 7 की इंडिया लोंच डेट कंफर्म ही जो की है 28 फरवरी उसके एक दिन बात दी Samsung Galaxy M30 की लोंच डेट भी कंफर्म हुच की थी जो की है 27 फरवरी इसको देखके आप लोग यहाँ पर अंदाजा लगा सकतो कि भा आइ यहाँड़ने की कोशी्स करेंगे कि दोनों में से कौनसा फोन किस मामलम में आ पर आगे निकलता है कोस फ्वन में कौन को लिए बटर देहने के मिलती है और आपके साबसे आप में आपके निर्टर फोन को सकता है तो राम राम और नाम आण धूस क्तॉ में टूश्य का वेल सबसे पहले तुम्हें आपर क्याना चाहूंगा कि Samsung का M30 है यह हमको M10 और M20 से काफी बेटर मिलेगा और हाँ यह स्मार्टफोन रेड्मी फॉटिसमें के साथ में कॉप्टिशन खड़ा यहां पर उतर सकता है उसके हिसाब से यहां पर नोट उन दोनों चीजों कि यहां पर बात कर लेते हैं जैसिके सबसे पिल आगर हम यहां पर बात करते हैं Galaxy M30 के बारे में, तो इस फॉन में हमको जो है, एक Amulet Panel देखने को मिलने वाला है, यानि कि डिस्पिल हमको एक Amulet Panel वाले देखने को मिलेगी, जो कि यहाँ पर 6.4 इंच की हो सकती है, यहाँ पर हमको Water Drop Notes मिलेगी, bottom को चिन है, वो भी यहाँ पर काफी कम है, वही अगर हम बात करते हैं, Redmi Note 7 की, तो यहाँ पर भी हमको Water Drop Notes मिलेगी, bottom को चिन काफी कम मिलेगा, दोनों फॉर्म में, फ्रॉले टीपलस की यहाँ पर डिस्पिले मिलेगी, और हाँ यहाँ यहाँ पर जो Redmi Note 7 है, इसमें हमको एक IPS पैनल मिलेगा, Redmi Note 7 की डिस्पिले हैं यहाँ पर काफी नहीं कर पाएगी, यानि कि M30 के डिस्पिले में हमको More Color, More Contrast और धूप में भी जो यह डिस्पिले होगी ना, इसके जो कलर बगर होंगे, यह पर जो भी आगर आप वीडियो देखते हो, धूप अगर में, तो M30 में आपको काफी बेटर दिखेंगी, as compared to Redmi Note 7 से, साथ जो Redmi Note 7 है, इसमें हमको Gorilla Glass 5 की पोटेसर मिलेगी, और अगर मैं बात करता हूँ, Galaxy M30 की, तो यहाँ पर हमको Asai का Dragon Tell Glass मिलेगा, लेकर अगर मैं बात करता हूँ, Dragon Tell Glass की, तो इसको अब कम समझेए, यह भी यहाँ पर काफी इफ्टर होंगे, जिस तरह से हमको Gorilla Glass देखने को मिलता है वह एकर हम बात करते हैं, दोनों फोन के बैटरी की, तो Redmi Note 7 में हमको मिलती है 4000 मेंच की बैटरी, और जो हमारा M30 है, इसमें मिलती है 5000 मेंच की बैटरी, दोनों में USB Tab-C का पोर्ट मिलेगा, फास चार्जिंग दोनों ही फोन में हमको देखने को मिलेगी, और हाँ यहाँ यह बैटरी के मामले में भी, जो हमारा M30 है, यह आगे निकल जाता है, as compared to Redmi Note 7 से, लेकिन एक और चीज यहाँ पर यह है, कि Redmi Note 7 में हमको फास चार्जर बॉस कंदर देहने को नहीं मिलेगा, जबकि Galaxy M30 में जो फास चार्जर रहना, वो हमको बॉस के साथ है देहने को मिलेगा, तो 1000-1000 का फायता आपको Galaxy M30 के साथ ने भी यहाँ पर होगा, तो इस मामले में भी, जो हमारा M30 है, यह बीट कर जाता है Redmi Note 7 को, एक और चीज यहाँ पर यह है, जो कि triple slot वाली चीज है, याईनि कि जो M30 है, इसमें हमको triple slot मिलेगा, और जो Redmi Note 7 है, यहाँ पर हमको hybrid slot मिलेगा dual voltage दोनों फोन में यहाँ पर काम करेगा, लेकिन triple slot के चकर में, जो है, सोमी यहाँ पर पीछे छूड़ गया है, पता नहीं सोमी यहाँ पर कब यहाँ शुदरेगा, कब हमको triple slot लागे देगा, लेकिन हम लोग यहाँ पर कुछ और चुज़ों की बात कर लेते हैं, जैसे कि दोनों फोन के कैमरे के बार में, अब इक कैमरे ऐसी चीज जैना, जिसको टेस्ट करके यहाँ पर बताना थोड़ से मुस्कुल हो जाता है, बट हमने यहाँ पर जो इन दोनों फोन की सीरीज के यहाँ पर काफी जो कैमरा सेंपल वह यहाँ पर देखे ही है, जैसे कि हमने Redmi Note 7 का कैमरा आँ यहाँ पर कैमरा है, तो उनमें हमको 48 पलस, 5 जगा पीसल का कैमरा मिलता है, 48 मेंगा पीसल का कैमरा है यहाँ पिक्सल बेंग के जिनी महां बनाए यह हैं कि 12 MP और veya history प।ा बनाए जाती है और 5 जगापिसल का मैरा है यह एक यहाँ पर Depth Center वाला कैमरा है, साथ ं एक प्रावरिंक यान कि समसंग केमरे में एक अच्छा अंपको मिलता है जो कि हैा वाट एंगल और यहां पर हालडर मिलता है basically और hardware के जरी हमको फीचर मिलता है जो कि यहाँ पर Redmi Note 7 में नहीं मिलता है बट अगर हम बात करते हैं पर दोनों फोन की image quality की तो अभी तक के साफ़ जो तो Redmi Note 7 है ना on the paper यह जो smartphone है Galaxy M30 से आगे निकल जाएगा front के बात करता हूँ तो front में हमको 16 Megapixel की selfie दोनों फोन में देखने को मिल सकती है वहीं अगर मैं बात करता हूँ इन दोनों फोन के Android वर्जन की तो Redmi Note 7 में हमको MIUI के साथ में जो है Android Pi मिलेगा और उम्मीद हमको यहाँ पर Samsung से भी यही है कि M30 के साथ में भी हमको Pi का support देखने को मिले जो कि Samsung की खुद की यानि की experience UI के साथ में आएगा अब ही हम लगियां बात करते हैं दोनों फोन के performance की तो जो Redmi Note 7 है इसके साथ में confirm है कि Qualcomm का Snapdragon 660 हमको देखने को मिलेगा वहीं अगर मैं बात करता हूँ M30 की तो बहुत सारे तगड़े यहां पे leaks निकल के आ रहे हैं इस phone के साथ में हमको Exynos का 7904 processor मिलेगा यह वही processor है जो कि हमको M20 में देहन को मिलता है हाले कि अभी यह leaks है देखते हैं कि finally Samsung इसके साथ में कौन सा processor देता है बट अगर हम इस time पे जो है इस list को यहां पर सचमान है और बात करें दोनो फोन के performance की तो यहां पर यहां नो डाट की जो Redmi Note 7 है न यह performance के मामले में थोड़ सा beat कर सकता है Galaxy M30 को तो हाँ यहां पर जो है Redmi Note 7 इस मामले में भी थोड़ सा आकर निकल सकता है इसके बाद हम लोगे बात कर लेते हैं दोनो फोन के pricing के बारे में जो कि सबसे main important factor हो सकता है किसी भी फोन के हाँ पर hit बनाने के लिए तो सबसे बिला आपको बता दें कि दोनो फोन में हमको 3GB, 4GB और 6GB वाले RAM variant देहने को मिल सकते हैं 32GB और 64GB की इंटला इस्टोरेज हमको दोनो फोन में ही देहने को मिल सकती है अगर मैं यहाँ पर pricing की बात करता हूँ तो जो Redmi का Note 7 है ना इसकी price यहाँ पर 11,000 यह फिर 12,000 के आसपास start हो सकती है और जो हमारे Galaxy M30 है इसकी price यहाँ पर 14,990 से start हो सकती है यानि कि हाँ दोनों फोन के pricing में यहाँ पर थोड़ सा different है लेकिन अलग-अलग scenario में दोनों फोन यहाँ पर best हो सकते हैं जैसे कि सबसे फिल अगर आपको यहाँ पर एक अच्छे display चाहिए वाइट इंगल वाला feature चाहिए, triple slot अला यहाँ पर phone चाहिए आपको साथी बैटरी थोड़ सी और बड़ी चाहिए और फाह चर्ज़र अगर आपको बोस के अंदर ही चाहिए ना तो यहाँ पर गलेक्स को जो M30 है यह थोड़ से आपर बेटर हो सकता है और साथी हाँ Samsung के branding भी आपके यहाँ पर मिल जाती है लेकिन उसके साथ में अगर आपको पर्फर में थोड़ी सी और बेडर चाहिए कम पैसों में साथी कैमरा थोड़ सा और इंप्रूइमेंट आपके यहाँ पर चाहिए तो आपके लिहाँ पर जो Redmi 2 Note 7 है वो phone बेडर हो सकता है यह तो था यहाँ पर इन दोनों phone का comparison लेकिन आप लोग मुझे बताओ कि आप लोग यहाँ पर इन दोनों phone में से किस phone की तरव यहाँ पर जाना चाहते हो सारी चाहिए मैंने आपको इस वोड़ो में किलर कर दी वागी फैनल चीज हम लोग देख लेते हैं 1788 और इको कि वैसा आप यह दोनों company यहाँ पर क्या कमाल हमारे लिए यहाँ पर करती है आज वोड़ो में अगर आपके वोड़ो काम के लगती है तो वोड़ो को लाइक कर अपने फ्रेंड के साथ में सेयर कर नामत भूलना साथ अगर आपने वीदे चलों को सब्सक्राइब कर लेजिए और दबाजिए बैल ऐकन को जिससे आपको हन्ने वीडियो को सबसे बिले देहने को मिल जाएगी तो अगली वीडियो में तब तक लिए ओवर एन आउट